नमस्का सनलाइज न्यूस एक रहे हैं और मैं आपके साथ सलोनिस्थरी ग्रीन पार्क स्टेडियम में टेस्ट मैच के दुरान इंटरनेट मीडिया पर फोटो वाइरल होने के बाद शोभित ने कहा कि इसे शेहर का नाम मदनाम नहीं हुआ बलकि लोगों को खुल कर हसने का मौका मिला है इंटरनेट मीडिया पर वाइरल फोटो को कवी डॉक्टर कुमार विश्वास सहित काई लोगों ने ट्विट किया था इस वीडियो के वाइरल होने के बाद शोभित ने खुद इस बात की सच्चाई बताए कि वो मैच को दरान जब वीडियो में उनका चेहरा आया तो वो क्या खा रहे थे कवी डॉक्टर कुमार विश्वास ने लिखा है कि काहनीपुर में मैच आहे आज कानपुर के सरवोदे नगर निवासी शोभित ने कहा कि उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है जिससे शहर की बदनामी हो अपनी छोटी बेहन के साथ में मैच देखते हुए उनका फोटो वाइरल हुआ उन्होंने कहा कि उसमें मेरी मुबाइल फोन पर बात करते हुए फोटो दिख रही है मैंने पान मसाला नहीं बलकी मीठी सुपारी खाई थी हाला कि कमेंट देखकर लग रहा है कि शहरवासियों को खुल कर हसने का मौका जरूर मिला है मुझे अपनी चिंता नहीं है बलकी वीडियो देखने के बाद मेरी बेहन को लेकर भी काफी कमेंट किये जा रहे है वो काफी निंदनी है चौक में पोस्टर वा कलेंडर का काम करने वाले शोभित के मुताबिक हमारी अदा पर लोग खुल कर हस रहे हैं अब हर व्यक्ति तो एक जैसा हो नहीं सकता कोई अच्छा लिख रहा है तो कोई खराब लिख रहा है लोगों ने खूँ मस्ती की लोगों ने इसे कानपूर की अदा बताया है दरसल कानपुर की पैचान पान मसाला खाने वालों से नहीं बलकि आधर और सब्धिता से हैं कई जगें मेरे माफी मांगने का वीडियो चल रहा है लेकिन मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है जिसकी वज़े से मुझे माफी मांगनी पड़े तो वहीं दूसरी तरफ इंटरनेट पर चाय कानपुरिया नाम से वीडियो शुक्रवार को भी खूप सुर्खियों में रहा है इसमें कभी कुमार विश्वास के साथ ही पूर्फ किडर वसीम जाफर हाज से कलकर राजुश्रिवास तब आदी तमाम लोगों ने अपनी अपनी प्रतिक्रिया दी है इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलेगे